Hello curious minds, welcome back. आज हमारे साथ और एक jumping spider है, जैसा कि आप देख पा रहे हो। और इसी jumping spider जिसको, जिसका साइंटिफिक नाम है Hasarius adansoni, इसके बारे में आज मैं आपके साथ डिटेल में बातें करूंगा। ये और एक jumping spider की स्पीसीज़ है जो कि कॉमनली India में देखे जाते हैं, और ये बिल्कुल Plexippus species की तरह है। और ये पर्टिकुलर स्पेसिमेन जो आप देख रहे हैं ये Male है। इसको commonly Adanson's house jumping spider और इसका साइंटिफिक नाम है, जैसा कि कहा मैंने, Hasarius adansoni, और ये बिलोंग करता है फैमिली Salticidae family को। तो फैमिली की बात आई गई है तो अभी इसका टैक्सोनॉमी ब्रेकडाउन कर लेते हैं। ये जैसा कि हम सब जानते हैं, स्पाइडर ऑर्डर जिसको एरनिए बोलते हैं उसको उसमें बिलोंग करता है, और इसका टैक्सोनॉमिक ब्रेकडाउन कुछ इस तरीके से है जो कि आपको इसको समझने में मदद करेगा। अब इसके coloration को अगर हम लोग देखें ध्यान से तो हमको Hasarius adansoni में कई बार कभी-कभी इसका जो coloration है वो वेरी कर सकता है, लेकिन कॉमनली जो देखा जाता है ये black और brown के कॉम्बिनेशन में होते हैं और इनमें वाइट मार्किंग्स देखने मिलती है आगे की ओर और पीछे की ओर, कुछ लाइनें बनी होती है वाइट कलर की। और ये जो coloration है इनको मदद करता है अच्छे से camouflage होकर अपने शिकार को पकड़ने में, hunting में इनको मदद करता है। और बहुत सारे jumping spiders की तरह Hasarius adansoni जो है ये भी एक active hunter है और रिलाई करता है अपनी एक्सलेंट vision, जो इनकी बड़ी-बड़ी आंखें आप देख रहे हो, दो, बहुत सारी इनकी आंखें होती है लेकिन दो मेन आंखें होती है सामने की तरफ, जो इनको एक्सीलेंट vision provide करती है। और इनकी agility की तो क्या ही बात करें। और ये कॉमनली देखे जाते हैं हमारे घरों में, gardens में और कई दूसरे structures में आप इनको देख सकते हैं। इनका जो ecological role है jumping spiders का, वो बहुत crucial role ये प्ले करते हैं। और उनमें जो है इनका मेन काम होता है insect population को कंट्रोल में रखना। दूसरे छोटे-छोटे insect को ये खाते हैं। कई बार देखा गया है ये टैडपोल्स को भी खाते हैं। ये पर्टिकुलर स्पीसीज़ नहीं लेकिन दूसरी jumping spider की स्पीसीज़ टैडपोल्स यानी कि फ्रॉक्स के बच्चे, यहाँ तक कि इतने बड़े-बड़े शिकार भी कर लेते हैं, क्योंकि ये बहुत ही, अ, कुशल प्रेडेटर्स हैं। और इन, इनमें अगर आप देखोगे तो sexual dimorphos, dimorphism देखा जाता है, जिसमें हम, जिसमें क्या होता है Male और female दोनों एक दूसरे से काफ़ी अलग दिखाई देते हैं। दोनों के कलर भी अलग हो सकते हैं और मार्किंग्स भी अलग होती है। तो आप Male और female को देख के लगेगा कि दो अलग स्पीसीज़ है, लेकिन इनमें sexual dimorphism होता है। मैं यहाँ पर फ़ोटो डाल देता हूँ female और Male का, ताकि आप इनको अच्छे से देख सकें।
ये जो adansoni है, Hasarius adansoni, ये कॉमनली एक्सेप्टेड cosmopolite वर्ल्ड में देखे जाने वाला और गर्म जगहों पर पाए जाने वाला एक jumping spider है। और जो गर्म, जिसको हम लोग tropical regions of the world बोलते हैं, वहाँ पर ये अच्छे ज़्यादा देखे जा, देखा जाता है। और अगर हम इनकी मॉर्फोलॉजी और मेटिंग Behavior को समझें तो Hasarius adansoni जो कि Salticidae फैमिली में है और एक कॉमन tropical spider है जिसमें हमको sexual dimorphic coloration देखने मिलता है। फीमेल्स black और brown होती है, जबकि Male जो है प्राइमरीली black होते हैं और ब्राइट वाइट पैचेस होते हैं उनके पैल्प्स पर। पैल्प्स क्या होता है? तो पेयर्ड एंटीरियर मोस्ट अपेंडेजेस होते होते हैं और और इनके जो कोपुलेटरी ऑर्गन्स होते हैं Male स्पाइडर में, वहाँ पर भी वाइट पैचेस हमको देखने मिलते हैं। जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में अपनी कहा था कि jumping spiders में बहुत ही अट्रैक्टिव कोर्टशिप पीरियड चलता है, जहाँ पर ये फीमेल्स को रिझाने की कोशिश करते हैं मेल्स, और ये वाइट coloration जो है तभी फीमेल्स को रिवील होता है और कुछ विजुअल इफेक्ट ज़रूर देता होगा, इसीलिए इनका ये इम्पोर्टेंस है। और मैंने पिछले वीडियो में jumping spiders के बारे में बहुत ही ज़्यादा डिटेल में बातें की है, जो कॉमन जनरल बातें हैं, तो आप वो वीडियो भी देखकर और भी अच्छे से आइडिया ले सकते हो इनके बारे में। बाकी आपके आसपास कौन से फैमिलीज़ है, आ, कौन सी कौन से स्पीसीज़ है jumping spiders के जो आप देखते हैं अपने घरों में, प्लीज़ कमेंट में मुझे बताइएगा। ख़ास तौर पर सिटीज़ में, जैसे कि मुंबई है, बेंगलोर है, दिल्ली, यहाँ पर कौन से कौन से जो हम अर्बन वाइल्ड लाइफ बोलते हैं, ये बहुत ज़्यादा एक इंटरेस्टिंग टॉपिक है अर्बन वाइल्ड लाइफ का, जहाँ पर हम सिटीज़ में देखते हैं कि कौन कौन सी बायोडाइवर्सिटी देखी जाती है, बर्ड्स, इंसेक्ट्स, रेप्टाइल्स, मैमल्स, और इनको स्टडी करना भी एक बहुत ही अच्छा एक नीश एरिया है। और इसका इम्पोर्टेंस भी है क्योंकि जैसे जैसे डिफॉरेस्टेशन और अर्बनाइजेशन हो रहा है तो इनकी बहुत सारी, जैसा कि हम देख जानते ही है कि सिक्स्थ मास एक्सटिंक्शन अब चल रहा है दुनिया भर में, जिसमें पहली बार पिछले पांच जो मास एक्सटिंक्शन हुए थे वो नेचुरल कॉजेज़ के कारण हुए थे, लेकिन ये जो सिक्स्थ मास एक्सटिंक्शन जो चल रहा है अभी, जिसमें बहुत मास एक्सटिंक्शन क्या होता है, मास एक्सटिंक्शन बेसिकली बहुत सारी स्पीसीज़ का बहुत कम समय में विलुप्त हो जाना, इसी को मास एक्सटिंक्शन कहते हैं। और फ़िलहाल एंथ्रोपोसीन यानी कि ह्यूमन एक्टिविटीज़ के कारण ये मास एक्सटिंक्शन दुनिया भर में देखा जा रहा है। और कई सारी जो जानवर है, जैसे कुछ बहुत सारे इंसेक्ट्स हैं, जिनकी इंसेक्ट्स है, फ़िश है, उनकी पॉपुलेशन में सेवेंटी परसेंट तक गिरावट गिरावट देखी गई है। तो इतना ज़्यादा समय में इतनी सारी स्पीसीज़ जो है दुनिया भर से गायब हो रही है। तो मेरा मकसद तो यही है कि चाहे ये कॉमन ही क्यों ना हो, लेकिन इनको डॉक्यूमेंट करना और अच्छा क्लियर वीडियो लेकर इनको यूट्यूब पे अपलोड करना, ताकि आने वाले दस साल के बाद भी कोई इनको देखकर देख सके और सब, समझ सके कि हाँ मुंबई में ऐसी स्पीसीज Jumping spiders की देखी गई थी। अब कॉमन स्पाइडर से अच्छा है हम दूसरे जो एंडेमिक और नेटिव प्रजाति है उन पर फोकस करें, लेकिन वो एक एक्सपर्ट टॉपिक हो जाता है, वो एक डीप रिसर्च और डीप स्टडीज़ जो जाते हैं उनके लिए बहुत अच्छा है। मैं तो सिर्फ पैशन के तौर पर इनको ये जो सिक्स मास एक्सटिंक्शन हो रहा है उसमें ये देखा गया है कि स्पीसीज लॉस इसलिए हो रहा है कि हैबिटेट लॉस की वजह से, एक मुख्य कारण है हैबिटेट लॉस, यानी कि इनकी जो रहने की जगह है ये दूसरे जानवरों की, उन वो जगह ही हम इंसान कम कर रहे हैं या फिर कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय कर रहे हैं। इसके कारण इनके लिए, इनके पास रहने के लिए जगह नहीं है, इंसेक्ट्स के पास, बर्ड्स के पास, बहुत सारे जानवरों के पास, इसलिए इनकी पॉपुलेशन में गिरावट आई है। तो ये सारी चीज़ों को समझते हुए ये जो जितनी भी स्पीसीज़ हम हमारे आसपास सिटीज़ में देखते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, चाहे वो प्लांट्स की हो या फिर इन एनिमल्स की हो। और हमारी कोशिश होनी चाहिए, सबसे मेन चीज़ जो हम एज अ इंडिविजुअल कर सकते हैं कि इनके बारे में अवेयरनेस लाना। जब हमको पता ही नहीं होगा कि हमारे पास क्या है तो फिर अगर वो खो जाएगी चीज़ तो भी हमें फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन हमें पता है कि क्या-क्या है हमारे पास आसपास, तो उनके जाने पर हमें या फिर उनकी मदद हम कर सकते हैं। तो यही मकसद है इस यूट्यूब चैनल का। और दूसरे वीडियोस भी आप देखते रहिएगा, मैं और भी अच्छे इंटरेस्टिंग वीडियोस इस चैनल पर डालूँगा। जो भी अर्बन वाइल्ड लाइफ है, प्लांट्स है, और बहुत समय हो गया है कि मैंने प्लांट के बारे में वीडियोस नहीं डाले हैं। जो प्लांट के बारे में मैं डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन देता हूँ हर बार, वो बहुत समय से नहीं आया, तो बहुत जल्द वो भी मैं फिर से इस चैनल पर डालूँगा। देखिए कि, किस तरीके से Jumping Spider जंप करता है, देखा? तो इस तरीके से है कुछ Jumping spiders, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। आप भी इनको अपने आसपास ज़रूर देखिए, इन पे थोड़ा ध्यान दीजिए और लिखिए कमेंट में कौन सी स्पीसीज़ आप देखते हैं।